Hello guys, welcome to my channel pushpa ki rasoi में आपका स्वागत है। आज मैं यहाँ पे सूजी की नाश्ता लेके आई हूँ। यहाँ पे मैंने वन कप सूजी लिया हुआ और हाफ़ कप और ऐड किया है इसमें। अब यहाँ पे मैं ऐड कर रही हूँ एक कप उसी के हिसाब से बेसन। अब इन सभी को मैं मिला दूँगी और इसमें थोड़ा पानी मैं ऐड करके इनको मैं मिक्स कर लूँगी। यहाँ पे मैंने जो मट्ठे का पानी होता है उसको यूज़ किया हुआ है। आप नॉर्मल पानी भी यूज़ कर सकते हैं। मैं इसे मिला दूँगी और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लिया। अब मैं इसे पाँच से दस मिनट के लिए रेस्ट के लिए रख दूँगी। ये देखिए इतनी थिकनेस है, इससे हमारी सूजी अच्छी तरह से फूल जाए। ये आप देख सकती हैं सूजी फूल कर हमारी कितनी गाढ़ी हो चुकी है। इसे थोड़ा पानी हम और ऐड करेंगे, फिर इसे अच्छी तरह से चला देंगे। इस तरह चला लेना है हमें इसे, जिसका इसे बैटर इसका थोड़ा सा कंटेंसी बेटर हो जाए। ये देखिए हमें इस कंटेंसी का बैटर चाहिए। हमें इसे इसी तरह चलाते रहना है, जिससे ये अच्छे से मिक्स हो जाए। अब हम इसमें ऐड करेंगे वन टेबल स्पून नमक अपने स्वाद के साथ। अब यहाँ पे मैं थोड़ी बारीक कटी हुई सब्जियाँ, थोड़ी बारीक कटी हुई प्याज इसमें ऐड करेंगे और बारीक कटे हुए शिमला मिर्च, इन सभी को ऐड करके अब इनसे मैं अच्छे से चला लूँगी। ये देखिए मैंने इन्हें अच्छे से सब्जियों को मिक्स कर लिया है सूजी में। अब इसमें मैं थोड़ा ऐड करूँगी जीरा और यहाँ पर वन टेबल स्पून हल्दी पाउडर। अब बाकी यहाँ पे मैं कोई मसाला यूज़ नहीं कर रही हूँ, सिर्फ हमें इतना ही यूज़ करना है और इसे मैं अच्छे से मिक्स कर लेना है। क्योंकि मैं आज सूजी का ऐसा नाश्ता बनाने जा रही हूँ, तो प्लीज़ वीडियो को पूरा वॉच करिएगा। अब इसमें मैं ऐड करूँगी ये बारीक कटी हुई मेथी। ये मेथी का नाश्ता है, या आप इसे मेथी के पकौड़े भी कह सकते हैं। यहाँ पे मैं बना रही हूँ मेथी के पकौड़े। अब इस मेथी को मैं सब में सब्जियों में अच्छे से मिक्स कर लूँगी। बैटर में मैं इसको हाथों की मदद से अच्छे से मिक्स कर ले रही। ये देखिए मैंने मिक्स कर लिया है। अब हम एक गैस पे पैन चढ़ा देंगे और इसमें ऑयल डाल देंगे गर्म होने के लिए। जब तक हमारा ऑयल गर्म हो जाएगा फिर हम उसमें चम्मच की मदद से इसमें एक एक पीस करके डालते जाएँगे। आप इसे हाथ की मदद से भी डाल सकते हैं। यहाँ पे मैं चम्मच की मदद से डाल रही हूँ, आप देख सकते हैं। इस तरह करके हमें इसे फ्राई करना है। उलटते पलटते हमें इसे चलाते रहना है मीडियम फ्लेम पर, मीडियो मीडियम और लो फ्लेम पर। आप देख सकते हैं मैंने इसे पलट दिया है दूसरी तरफ। इसे दूसरी तरफ भी अच्छी तरह से पक जाए, सिक जाए।
अब इसे हम निकाल लेते हैं बाहर। हमारा एक बैच तैयार हो गया है। अब बाकी का जो बचा बैटर है, उसको भी हम इसी तरह फ्राई कर लेंगे। चलिए अब हम दूसरा बैच भी तैयार कर लेते हैं। ये देखिए, इसमें भी मैं सब ऐड डाल कर रही हूँ चम्मच की मदद से। आप देख सकते हैं हमने सारे बैटर ऐड कर दिया है। बाकी का जो बचा था, अब मैं इसे दो से तीन मिनट तक पकने के लिए छोड़ दूँगी। दो से तीन मिनट में इसे उलट पलट के गोल्डन ब्राउन होके पका लूँगी लो मीडियम फ्लेम पर। आप ये नाश्ता ज़रूर बनाइएगा, ये सूजी से बना नाश्ता है। देखिएगा सूजी के पकौड़े तो आपको ये नाश्ता ज़रूर टेस्टी लगेगा तो ज़रूर बनाइएगा। अब हम इन्हें बाहर निकाल लेते हैं। ये भी हमारा तैयार हो चुका है, अब इन्हें हम बाहर निकाल लेंगे एक प्लेट में। चलिए अब इन्हें हम सर्व करते हैं। ये देखिए, आप देख सकते हैं कितने अच्छे से पकौड़े बन के तैयार हुए हैं। ये सूजी से बने हुए हैं। तो आपको।